Learning everyday. Today we will discuss about Raja Rao. आज के हमारे इंपॉर्टेंट राइटर हैं raja rao, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। श्री के raja rao की अगर हम बात करें तो Raja Rao was an Indian American writer of English language novel and short stories. वो इंडियन अमेरिकन राइटर थे लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज के। वो क्या लिखते थे? नॉवेल्स एंड शॉर्ट स्टोरीज लिखते थे। एंड अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से उन्होंने फ्रेंच लर्न किया। फ्रेंच की जो लैंग्वेज थी वो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से सीखी उन्होंने। एंड वहीं से उनका फ्रेंच लिटरेचर की तरफ लव डेवलप्ड हुआ। वहीं से उन्होंने क्या किया, फ्रेंच लिटरेचर को अपनाया। एंड जो उनकी बीए थी, ग्रेजुएशन उन्होंने कंप्लीट की थी निज़ाम कॉलेज हैदराबाद से। एंड उन्होंने फर्स्ट नॉवल जो लिखा कन्नड़ में लिखा था, कन्नड़ लैंग्वेज में उन्होंने फर्स्ट नॉवल लिखा था, बट उन्हें उन-, उन्हें इतनी ज़्यादा सक्सेस न-, नहीं मिली थी। जैसे ही उन्होंने इंग्लिश में लिखना शुरू किया तो उन्हें ज़्यादा प्रशंसा मिल गई, जिससे क्या वो इंग्लिश में ही लिखना उन्होंने स्टार्ट कर दिया। एंड इंग्लिश लिटरेचर के तीन आधार स्तंभ माने जाते हैं, raja rao, आर के नारायण, मुल्कराज आनंद। उन्हीं तीन आधार स्तंभ में से हम आज एक raja rao के बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल से। शुरू करते हैं हम अपने आज की क्लास। Raja Rao, Raja Rao का बर्थ हुआ 8 नवंबर 1908 हसन मैसूर में। एंड इनकी डेथ हुई 8 जुलाई 2006 ऑस्टिन यूनाइटेड स्टेट्स में। एंड इनके पेरेंट्स का नाम था Gowramma and H V Krishna Swamy इनके फादर का नेम था। ये एक प्रोफेसर थे हैदराबाद के कन्नड़ लैंग्वेज के। इनके जो फादर हैं, इनके जो फादर हैं एच वी कृष्णा स्वामी, वो क्या थे, एक प्रोफेसर थे हैदराबाद यूनिवर्सिटी में। किसके प्रोफेसर थे? कन्नड़ लैंग्वेज के। एंड इनके स्पाउस का नेम था, इनकी तीन मैरिज हुई थी। Raja rao की कितनी मैरिज हुई थी? तीन मैरिज हुई थी। इनकी फर्स्ट मैरिज हुई थी कैमली मॉल से। कैमली मॉल से इनकी फर्स्ट मैरिज होती है 1931 से 1939 तक इनका मैरिज का जो टाइम पीरियड है वो है फर्स्ट मैरिज का। एंड वो क्या थी, वो पढ़ाती थी फ्रेंच, फ्रेंच पढ़ाती थी इन मॉन्टपिलर में। मॉन्टपिलर में इनकी फर्स्ट वाइफ फ्रेंच पढ़ाती थी। एंड इनकी सेकंड मैरिज होती है कैथरीन एंड जॉन से। उनका टाइम पीरियड है 1965 से 1986। एंड वो क्या थी, वो एक अमेरिकन स्टेज एक्ट्रेस थी। एंड इनकी थर्ड मैरिज होती है सुसन वॉट से 1986 से 2006 का इनका टाइम पीरियड है। एंड ये किस जॉनर में लिखते थे, ये नॉवेल्स लिखते थे, शॉर्ट स्टोरीज एंड एसेस ये लिखा करते थे। एंड इनकी एजुकेशन कहाँ से कंप्लीट हुई, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से इनकी हायर एजुकेशन कंप्लीट होती है। And B A Nizam college Hyderabad से कंप्लीट होती है इनकी। एंड यूनिवर्सिटी एंड यूनिवर्सिटी से इनको क्या मिला? यूनिवर्सिटी ने इनको गवर्नमेंट स्कॉलरशिप दी, जिसके लिए क्या गए, ये फ्रांस चले गए थे फ्रेंच सीखने के लिए। एंड ये बिलोंग करते हैं ऑर्थोडॉक्स से। ऑर्थोडॉक्स क्या होता है? एक कट्टरवादी फैमिली से। ये किससे बिलोंग करते हैं? Orthodox South Indian Brahmin family से बिलोंग करते हैं। ऑर्थोडॉक्स का मीनिंग क्या होता है? कट्टरवादी। एंड इनको कुछ अवार्ड्स भी दिए गए। साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला इनको 1964 में, पद्म भूषण अवार्ड मिला इनको 1969 में, Neustadt international prize for literature मिला इनको 1988 में, एंड पद्म विभूषण 2007 में आफ्टर डेथ के बाद इनको दिया गया। पद्म भूषण इनको मिला 1969 में एंड पद्म विभूषण मिला 2007 में आफ्टर डेथ, डेथ के बाद। एंड ये Indian second highest civilian awards मिला कहते हैं इसको। पद्म विभूषण को क्या कहा जाता है अदर नेम से? Indian second highest civilian awards भी कहा जाता है पद्म विभूषण को। ये क्या है? एक Indian second highest civilian award है। ये सारे अवार्ड्स मिले इनको। And after passing matriculation he went to Aligarh University for higher education and there he came in contact with Professor Dickinson who inspired him to study French language. यहाँ पे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर डिकिंसन ने का इनको काफ़ी इंस्पायर, इंस्पायर किया किस चीज़ के लिए? फ्रेंच लैंग्वेज की स्टडी के लिए। He went to France to study French literature. He study at the University of Montpellier. He received P H D at the University of Sorbonne under the Professor Cazamin. इन्होंने जो अपनी पीएचडी कंप्लीट की वो किस प्रोफेसर के अंडर की? कैजामिन के अंडर। क्या नेम था उन प्रोफेसर का? Cazamin. He lived in France 1928 to 1939। वो फ्रांस में कब से कब तक रहे? 1928 से 1939 एंड फ्रॉम 1946 से 1950। फ्रांस में वो रहे 1928 से 1939 एंड 1946 से 1950। 1940 में he returned to India and went to Banaras in search of a guru. There he met a great Vedantic scholar Swami Almanand, who become his guru, guide and advisor. क्या होता है, ये अपनी पीएचडी करते हैं प्रोफेसर कैजामिन के अंडर एंड उसके बाद ही लिव्ड फ्रांस। वो फ्रांस में कब से कब तक रहते हैं? 1928 से 1939, 1939 तक रहते हैं। लेकिन 1939 के बाद 1940 में ये वापस कहाँ जाते हैं? बनारस में। किस लिए? गुरु की खोज में। एंड वो यहाँ पे मिलते हैं स्वामी एलमेनन से मिलते हैं एंड ये इनके बनते हैं गुरु गाइड, गुरु गाइड बनते हैं, गाइडर बनते हैं एंड एडवाइज़र बनते हैं इनके। एंड then फिर ये 1940 से 1950 के टाइम पीरियड के बीच में कहाँ पे रहते हैं? फिर से फ्रांस में चले जाते हैं दोबारा से।
In 1950 he went to America. He was greatly inspired by American culture. 1950 में 1950 तक ये फ्रांस में रहते हैं, उसके बाद ये अमेरिका चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ के कल्चर से ये काफ़ी इंस्पायर्ड होते हैं। There he read the works of Ralph Waldo Emerson, Walt Whitman and Henry David Thoreau. According to him, America has the great classical civilization. As a visiting visiting professor, he gave lecture at different American universities on Indian philosophy. ये क्या करते हैं, एक वाइजिंग प्रोफेसर के पद पे लेक्चरर लगते हैं एंड वहाँ पे अमेरिकन यूनिवर्सिटी में वो क्या पढ़ाते हैं, इंडियन फिलोसफी पढ़ाते हैं। After teaching Indian philosophy in the University of Texas, he settled in the USA. ये इंडियन फिलोसफी पढ़ा, इंडियन फिलोसफी को वहाँ पे पढ़ाते हैं एज ए लेक्चरर के रूप में यूनिवर्सिटी टेक्सास में। एंड देन उसके बाद क्या हो जाते हैं, वो वहीं यूएसए में ही शिफ्ट हो जाते हैं। Raja Rao is the Indo Anglican writer. वो क्या थे, एक इंडो एंग्लिकन राइटर थे। कौन? Raja Rao. Indo Anglican writer कौन होते हैं? जो कि इंडियन होते हैं लेकिन इंग्लिश में लिखते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, Indo Anglican. He edit with Iqbal Singh Changing India and anthology of modern Indian thought from Ram Mohan Roy to Jawaharlal Nehru. उन्होंने एंथोलॉजी लिखी। एंथोलॉजी क्या होता है, एक संकलन होता है। इन्होंने मॉडर्न इंडियाज़ की थॉट को उसमें लिखा। राजा राम मोहन राय से लेकर जवाहरलाल नेहरू तक की जितनी भी थॉट्स थी उन्होंने इसको इस एंथोलॉजी में लिखा। एंड इसके लाइफ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इन्होंने फर्स्ट नॉवल लिखा Kanthapura 1938 में एंड फोर आर्टिकल्स लिखे written in Kannada and Kannada में किस जर्नल में लिखे, किस पत्रिका में लिखे, जय कर्नाटका में 1931 से 1932। जो फोर आर्टिकल्स लिखे इन्होंने कन्नड़ पत्रिका में लिखे, उसका नाम क्या था, जर्नल कर्नाटका। एंड इन्होंने पार्टिसिपेट किया क्विट इंडिया मूवमेंट में, इन्होंने पार्टिसिपेट किया 1942 में। And co edit with Ahmad Ali a journal from Bombay called Tomorrow. And इन्होंने को एडिट किया अहमद अली के साथ फ्रॉम बॉम्बे एंड उसका नाम क्या था, Tomorrow. And five Indian master, five Indian masters हैं Raja Rao, Rabindranath Tagore, Premchand, Mulk Raj Anand and Khushwant Singh. And इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, काफ़ी फेमस हैं, जिनकी वजह से इनको जाना जाता है। फर्स्ट आता है Kanthapura. Kanthapura इन्होंने लिखा 1938 में एंड ये इनका फर्स्ट नॉवल है इंग्लिश में। And first novelist of India, first novelist of India की बात करें तो हम फर्स्ट नॉवलिस्ट ऑफ इंडिया कौन है, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। उन्होंने लिखा Raja Ram Mohan Wives and publish it in 1864। It is the first Indian novel written in English. Raja Ram Mohan wives जो है ये फर्स्ट इंडियन नॉवल है जो कि इंग्लिश में लिखा गया, 1864 में पब्लिश कराया गया। And Kanthapura Raja Rao Raja Rao का फर्स्ट इंग्लिश नॉवल था जो उन्होंने 1938 में लिखा था। एंड नेक्स्ट वर्क आता है उनका the serpent of the rope 1960 में लिखा। एंड ये क्या है, एक सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है। सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल वो होता है जो कंप्लीट बायोग्राफिकल नहीं होता, जिसमें अपनी लाइफ से रिलेटेड भी कुछ एक्सपीरियंस को हम उसमें शेयर करते हैं, वो होता है semi autobiographical, full biographical novel ना होके। एंड इनके कुछ अदर फेमस वर्क्स हैं, द cat and Shakespeare 1965 में पब्लिश हुआ, Comrade Kirillov 1976 में पब्लिश हुआ एंड ये फ्रेंच में है। The chess master and his moves 1988 में पब्लिश हुआ, On the Ganga Ghat 1989 में पब्लिश हुआ एंड ये क्या है, शॉर्ट स्टोरी है। And the policeman of the rose 1978 में पब्लिश हुआ, ये भी एक शॉर्ट स्टोरी है। The cow of the barricades 1947 में पब्लिश हुआ, ये भी एक फर्स्ट शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन था इनका। And anthology the best of Raja Rao 1998 में पब्लिश हुआ। एंड कुछ और फेमस वर्क्स हैं इनके, the great Indian way life of Mahatma Gandhi, ये एक Biography थी 1998 में पब्लिश हुआ एंड ये क्या था, एक नॉन फिक्शन वर्क था इनका। विदर इंडिया 1948 में पब्लिश हुआ। चेंजिंग इंडिया ये एक एंथोलॉजी थी, ये 1939 में पब्लिश हुआ। I hope friends आज की क्लास आपको अच्छी लगी। Thanks for watching. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें फ्रेंड्स। आपके लाइक एंड कमेंट्स हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। Good day, take care, bye bye friends.